जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, फिट फाइन होंगे। देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग जो है यूपी police constable की जो नई भर्ती आने वाली है तिरपन हजार प्लस सीटों पे, इसका कट ऑफ क्या देखने को मिलेगा, फाइनल मेरिट कितना नंबर लाइएगा तो बनेगा। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो लास्ट दो वैकेंसी थी उसमें कितना आपको कट ऑफ में अंतर देखने को मिला था, क्या रीजन था, सब चीजों के बारे में हम लोग बात करेंगे। ये जो वीडियो होगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपको कितना मेहनत करना पड़ेगा यूपी police constable की नौकरी लेने के लिए। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। कोई भी नौकरी लेने आप चलते हो तो सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि नौकरी लेने का प्रोसेस क्या है उसके बारे में जानना, उसका फ्यूचर पास्ट क्या है उसके बारे में जानना। क्योंकि यदि आप मान लेते हैं कि vacancy के सिलेबस के बारे में नहीं जानोगे, इसके लास्ट vacancy में क्या अप एंड डाउन थे उसके बारे में नहीं जानोगे, कट ऑफ के बारे में नहीं जानोगे, तो फिर कैसे तैयारी करोगे। उत्तर प्रदेश पुलिस में 2018 में दो vacancy constable पद पे देखने को मिली थी, और ये छोटी-छोटी पदों पे नहीं, बड़ी-बड़ी पदों पे vacancy देखने को मिली थी। लेकिन इस बार जो है उसका भी रिकॉर्ड तोड़ के जो है तिरपन हजार सीटों पे आपको vacancy देखने को मिल रही है। तो फर्स्ट vacancy 2018 के शुरुआती में आई थी, दूसरा जो है 2018 के लास्ट में देखने को आई थी। और दो हज़ार अठारह वाले लड़के जो है 19, 20, 21 तक जो है ज्वाइन किए, और ये भी जो है 21, 22 तक ज्वाइन कर लिए लगभग दोनों vacancy का, ठीक है। तो देखिए, इसका कट ऑफ आपको कुछ अलग देखने को मिला था, और जो उनचास हजार पांच सौ अड़सठ सीटों पर जो vacancy आई थी इसका कट ऑफ आपको अलग देखने को मिला था। क्यों अलग देखने को मिला था इसके बारे में आपको जानने की जरूरत है। जो इकतालीस हजार पांच सौ बीस सीटों पे vacancy थी इसके बारे में पहले समझिए। ये जो vacancy थी बहुत समय बाद देखने को मिली थी, तो इसका कट ऑफ जो था सिविल पुलिस का 226 नंबर जनरल का आपको देखने को मिला था, और पीएससी का कट ऑफ जो है आपको 220-22 नंबर के आसपास देखने को मिला था। फिर इसका जब vacancy फिल नहीं हो पाया था तो फिर इसका रिवाइज भी रिजल्ट आया था, तो रिवाइज रिजल्ट में भी जो है आपका कट ऑफ 2-3 नंबर घटा था, मतलब 2220 नंबर के ऊपर ही आपको देखने को कट ऑफ मिला था दोस्तों, ठीक। उसके बाद से जब उनचास हजार पांच सौ अड़सठ वाली जब vacancy आई तो इसमें जो है आपका कट ऑफ 200 से नीचे आ गया, मतलब कि डायरेक्ट आपका जो है इसमें एक सौ चौरानवे नंबर पे जो है आपका जनरल का कट ऑफ बन गया था सिविल पुलिस का। तो देख सकते हो यहाँ 226 नंबर पे बना और यहाँ मात्र एक सौ चौरानवे नंबर पे ही आपका जो है रिजल्ट बन गया था। ये आपका सबसे हाईएस्ट है, सिविल पुलिस जनरल का सबसे हाईएस्ट नंबर एक सौ चौरानवे।
और इसमें जो है सिविल पुलिस का सबसे हाईएस्ट जनरल का कटअप 226, इसमें सारा कटअप आपको 200 प्लस ही देखने को मिला था हर कैटेगरी में लगभग। और इसमें जो है सब जो है आपका कटअप एक सौ चौरानवे के नीचे देखने को मिला था। तो सोच सकते हो इतना अंतर क्यों देखने को मिला, तो इसके बारे में जानिए। ये जो वैकेंसी थी बहुत समय बाद आई थी, जितने पढ़े लिखे लड़के थे इसमें खिंचा गए। फिर उसके बाद से जो उसमें नौकरी हो गया वो तो भी इसमें फॉर्म भरा था, लेकिन डीवीपीएसटी कराने नहीं गया, खुद मैं भी नहीं गया था। मेरा तो ढाई सौ नंबर था लेकिन मैं खुद नहीं गया, जबकि जहां पे हमारी ट्रेनिंग हो रही थी वहीं पे हमारा डीवीपीएसटी था, लेकिन हमने नहीं गया। ठीक, तो सारे लड़के लगभग जो है इसमें नहीं आए, जो इसका भी इसमें नौकरी हो गया भाई इसमें क्यों आएगा, एक ही सीट के लिए क्यों इधर से उधर करेगा। ठीक, तो कहने का मतलब ये है कि जो पढ़े लिखे ज्यादा लड़के थे इसी में सिलेक्ट हो गए। अब पढ़ने लिखने वाले जो अधिकतर लड़के थे इसमें चले गए, तो जो उससे कम थे मिडिल रेंज वाले थे वो इसमें आए, इसलिए जो है इसका कट ऑफ एक सौ चौरानवे देखने को मिला। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस उतराव चढ़ाव को आप लोग समझ गए होंगे कि क्यों इसका नंबर इतना ही देखने को मिला था। तो जो नई वाली वैकेंसी आ रही है 2023 में तिरपन हजार सीटों पे, तो इसका कट ऑफ क्या देखने को मिलेगा, ये तो इसी के बारे में तो आप लोग देखने के लिए वीडियो देख रहे हो ना। तो देखो इसका कट ऑफ जो है 226 से भी प्लस जाएगा, इतना बात जान लेना। अगर प्लस नहीं गया तो 226 225 से कम देखने को नहीं मिलेगा। कहने का मतलब यह है कि आपका टारगेट कम से कम 230 नंबर का रहना चाहिए यूपी police constable के लिए, तब जो है आप मतलब कि इसका सदस्य बन सकते हो, इस वैकेंसी का सदस्य बन सकते हो। नहीं तो जो है आपका टारगेट अगर मान लेते हैं 200 है, 180 नंबर है, तब तो जो है आपका साथ मुश्किल हो सकता है और हो सकता है कि आपको फिर से और ज्यादा इंतजार करना पड़ जाए। क्योंकि देख सकते हो यहाँ पे आपको बैक टू बैक वैकेंसी देखने को मिली थी, तब जो है आपको 30 नंबर के आसपास, 32 नंबर के आसपास अंतर देखने को मिले थे। लेकिन यहाँ 4 साल 5 साल बाद वैकेंसी आ रहा है, 2018 के बाद जुड़ लो यार, 2023 चल रहा है, तो कम से कम 5 साल हो गया। 5 साल बाद जो है समझ रहे हो ना, आप पढ़ाई का लेवल भी चेंज हो गया है। आजकल एग्जाम देख रहे हो कितना टफ हो रहा है हर चीज, तो लड़के जो है पढ़ाकू हो गए हैं, बहुत लोग बेरोजगार हो गए हैं। अच्छे अच्छे लड़के जो है इसमें फॉर्म भरेंगे, कुछ कोई बीटेक किया है, कोई पीजी किया है, कोई कुछ किया है, सब इसमें फॉर्म भरेंगे भाई। आजकल जानते ही हो कि हर जगह मारा मारी है, बहुत जगह आपको हर वैकेंसी में आपको देखने को मिलता है। चपरासी का वैकेंसी आता है तो उसमें पीएचडी होल्डर भर देता है सब, तो बात समझ सकते हो। तो इसलिए जो है आपका टारगेट 230 नंबर रखना, कट ऑफ इसका कम बिल्कुल नहीं जाएगा, इसके टक्कर कराएगा। जो 41,520 सीटों पे वैकेंसी आई थी इससे भी हाई जाएगा। ये मत देखना कि तिरपन हजार सीटों पे वैकेंसी है तो आपका कम जाएगा। 2018 के बाद जनसंख्या भी तो बढ़ी है, लोग जागरूक भी तो हुए हैं, लड़के बहुत सारा भी तो आए हैं, तो जनसंख्या जब बढ़ी है कम से कम 30 लाख के आसपास फॉर्म भराएगा आपका। जब 30 लाख फॉर्म भराएगा लगभग, तो देख लो इसमें, तो इसलिए जो है आपका टारगेट 230 रहना चाहिए। अगर इससे कम आपका टारगेट रहता है तो आप उम्मीद छोड़ देना। अगर 250 बनाते हो टारगेट तो और बढ़िया है, अगर 250 नंबर का टारगेट बनाते हो तो बाबू और बढ़िया रहेगा, लेकिन 230 आपका सिविल पुलिस के जनरल का आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा, इससे कम नहीं देखने को मिलेगा। तो मैं आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ नहीं बताया, आपको आप जान के क्या करोगे कैटेगरी वाइज कट ऑफ। लड़के कैटेगरी वाइज कट ऑफ जान के अपने आप को डिमोलाइज करते हैं, अपने मोटिवेशन को जो है डिक्रीज कर लेते हैं। क्योंकि मान लेते हैं मैंने एससी का कट ऑफ बता दिया कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपका 220 नंबर आएगा, तो अब लड़के के दिमाग में एक इमेज बन गया कि अरे हमको 220 नंबर टारगेट चेस करना है। तो ऐसा क्यों है यार, आप डायरेक्ट 250 नंबर अपने दिमाग में टारगेट रखो ना। 250 रखोगे तो मान लेते हैं 250 नहीं आएगा तो 230 तो आइए जाएगा और कोई तुम्हें रोकेगा नहीं। तो इसलिए जो है आप हर कैटेगरी का कट ऑफ जान के अपने दिमाग पे प्रेशर मत बनाइए, सबसे हाईएस्ट कट ऑफ जानिए, फ्यूचर पास्ट जानिए, क्या चीज आपको देखने को मिला है, क्यों उतराव चढ़ाव देखने को मिला है। समझदार लड़कों के लिए बस यही सारा काफी है। मैंने दो वैकेंसी का जो है आपको कट ऑफ बता दिया है, अब जो है इसका भी रीजन बता दिया कि क्यों आपको हाई देखने को मिलेगा। अब बहुत लड़के जो है बहुत तरह के कमेंट भी करेंगे कि ये है वो है, गलत बता रहे हो, वो टीचर ये बताया, तो नहीं, अपना मोटिवेशन स्ट्रांग रखो और कभी भी जो है अपना कट ऑफ हाई लेके चलो। अपने आप को अभी खुश करने के लिए मैं तुमको बता दूं कि अरे 200 नंबर आएगा तो तुम तो लगोगे यार चलो यार 200 नंबर का हमारा टारगेट है, फिर कल नहीं होगा तो फिर क्या करोगे। तुमको नौकरी लेना है, अपने आप को खुश नहीं रखना है। जिंदगी भर की खुशी चाहते हो तो टारगेट अपना हाई रखो, और अभी के लिए खुशी चाहते हो तो टारगेट अपना लो रखो। क्या करना है अब देखिए, थोड़ा सा इस पे आप लोग ध्यान दे दीजिए, क्योंकि आपको तैयारी भी तो करनी है, किस तरह से आपको तैयारी करनी है। तो देखिए आपको सिलेबस यूपी पुलिस का पता ही होगा, Hindi, GK, GS, math, reasoning, बस चार तरह के सब्जेक्ट्स देखने को मिलते हैं। हिंदी में जो है आपको पैंतीस सैंतीस नंबर क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। आपको जीके जीएस में भी जो है 35 से 37 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, और रीजनिंग मैथ मिला के जो है आपको 75 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, जिसमें से रीजनिंग का वेटेज कम से कम 50 से 55 रहता है, मैथ 20 के आसपास, 15-20 के आसपास रहता है। तो आपको कहां सबसे ज्यादा ध्यान देना है इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। आपको दो जगह सबसे ज्यादा ध्यान देना है, पहला आपको हिंदी पे ध्यान देना है और दूसरा आपको रीजनिंग पे ध्यान देना है। अगर आप रीजनिंग 70-75 में अगर 70 भी मार देते हो और हिंदी जो है आप अगर 30 को क्वेश्चन बना देते हो 35 में, तो आपका 100 क्वेश्चन तो यही बन गया। फिर जीके जीएस में यार 15-20 को भी क्वेश्चन नहीं बना पाओगे तो आपका एक बीस क्वेश्चन ऐसे ही सही हो जाएगा। 110-20 अगर क्वेश्चन आपका सही हो गया तो आपका क्यों नहीं रिजल्ट होगा, बिल्कुल रिजल्ट हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे ज्यादा आपको फोकस किस चीज पे करना है, रीजनिंग पे और हिंदी पे। दो सब्जेक्ट पे अगर आपका कमांड हो गया तो आप जो है यूपी पुलिस के सदस्य बन सकते हो। इस वैकेंसी में आपका एक सीट रिजर्व हो जाएगा। अगर इस पे आपका पलड़ा कमजोर पड़ रहा है तब तो जो है आपको मुश्किल हो सकता है, क्योंकि जीके जीएस सबसे नहीं पकड़ाता है, सिलेबस भी बहुत बड़ा है। अगर आप सिस्टमेटिक तरीका से पढ़ोगे तो आप इसमें कुछ क्वेश्चंस पकड़ पाओगे, लेकिन हिंदी के लिए और रीजनिंग के लिए क्या करना है आपको, बस एक सिलेबस है हिंदी के लिए एक पतली वाली किताब निकालो, 4 बार 5 बार 10 बार पढ़ लो, हिंदी कंप्लीट। फिर उसके बाद रीजनिंग के लिए क्या करना है, रीजनिंग तो ऐसे भी जो है आप बिना पढ़े भी 30-40 को बना दोगे। इस क्वेश्चंस के लिए जो है आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ती है, तो बस आप प्रैक्टिस कर लो। तो उस सब्जेक्ट का ज्यादा वेटेज है आपका, उस पर ज्यादा ध्यान दोगे तो आप जो है एक अपना सीट रिजर्व कर सकते हो। तो अभी से अपना टारगेट बनाओ हिंदी और रीजनिंग को और इसको पढ़ो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये दोनों सब्जेक्ट नहीं पढ़ो, इसको भी पढ़ो, लेकिन मुख्यतः इस पे ध्यान रखोगे तो जल्दी सक्सेस पा सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे आपको तैयारी करना है और रिकमेंडेड बुक के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन कोई सुझाव होगा तो आप लोग पूछ लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।